नमस्कार दोस्तों, Mahakal News में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से एक महीना पहले एक वीडियो वायरल हुआ था काजल राघवानी का प्राइवेट वीडियो। जी हाँ, आप सही सुने, काजल राघवानी का प्राइवेट वीडियो आज से एक महीना पहले वायरल हुआ था और इस वीडियो के बारे में आज काजल राघवानी बिल्कुल खोल कर बोली है और क्या बोली है आज इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा अपील है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के। दोस्तों, आप सभी को बता दें, सबसे ज़्यादा विवाद में भोजपुरी इंडस्ट्री रहता है और इसमें भोजपुरी इंडस्ट्री विवाद में क्यों रहता है, इसका सबसे बड़ा कारण है कि भोजपुरी इंडस्ट्री के कुछ लोग जो हैं, जो भोजपुरी के लिए काम करते हैं और भोजपुरी फिल्म बनाते हैं, वही लोग विवाद में रखते हैं हमेशा भोजपुरी इंडस्ट्री को। आपको बता दें, भोजपुरी इंडस्ट्री में ऐसे बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जो भोजपुरी को बर्बाद करना चाहते हैं और हमेशा अपने फ़ायदे के लिए भोजपुरी को विवादों में रखते हैं। आपको बता दें, आज से एक महीना पहले एक वीडियो वायरल हुआ था काजल राघवानी का, जो प्राइवेट वीडियो था और बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि ये वीडियो काजल राघवानी का ही है और उस वीडियो को, काजल राघवानी के उस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा भोजपुरी इंडस्ट्री के जो लोग हैं, जो भोजपुरी के लिए काम करते हैं, वे लोग काफ़ी ज़्यादा शेयर कर रहे थे। यानी कि एक लड़की का इज्जत खुद ये लोग बर्बाद करना चाहते थे और भोजपुरी इंडस्ट्री को बर्बाद करना चाहते थे और भोजपुरी इंडस्ट्री के बड़े-बड़े एक्टर लोग इस वीडियो को शेयर कर रहे थे, कुछ सिंगर लोग थे जो वीडियो को शेयर कर रहे थे। लेकिन काजल राघवानी आज खुल कर बोल दी है कि ये वीडियो मेरा नहीं था, वीडियो किसी और का था, उसमें चेहरा साफ तौर पर दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन लोग मुझे बदनाम कर रहे थे। काजल राघवानी का कहना है कि लोग मुझे बदनाम कर रहे थे, ये वीडियो मेरा नहीं है, वीडियो किसी और का है। फिलहाल मैं उस वीडियो को दिखा भी नहीं सकता हूं क्योंकि यूट्यूब के कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ होगा, इसलिए उस वीडियो को नहीं दिखा सकता हूं। लेकिन जो लोग देखे होंगे अगर सोशल मीडिया के माध्यम से, तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिए कि क्या सच में वो वीडियो काजल राघवानी का था या किसी और का था। कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।